जनता कर्फ्यू के सन्नाटे में गूंज उठी तालियां, थालियां, घंटियों और शंख की ध्वनि। परिंदों ने भी आसमान में उड़कर दिया कोरोना के नाश का संदेश। आज रविवार शाम का दिन जनता कर्फ्यू का सन्नाटा हर शहर और हर कस्बे में फैला था। इस सन्नाटे के बीच घड़ी ने शाम के ठीक पांच बजाए ही थे कि हर गली मोहल्ले में तालियों, थालियों, घंटियों और शंख की ध्वनि गूंज उठी। लोग अपने अपने घरों की बालकोनी में खड़े थे और कुछ घर की चार दीवारी में। इनमें हर वर्ग का नागरिक शामिल था। आम जनता से लेकर बड़े जनप्रतिनिधि परिवार सहित इस कार्य में लगे हुए थे। इस बीच पेड़ों पर बैठे परिंदे एक साथ हुई ध्वनि को सुनकर फड़फड़ाकर उड़ने लगे। इन परिंदों को शायद यह मालूम नहीं था कि भारत देश विश्व की एक महामारी से लड़ने को तैयार खड़ा है। देश के पीएम नरेंद्र मोदी ने देश की जनता से कोरोना वायरस जैसी लाइलाज महामारी को हराने के लिए आह्वान किया। जनता कर्फ्यू रविवार को सफल रहा। शाम को पाँच बजे राजस्थान के श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ एवं बीकानेर जिले सहित लगभग सभी शहरों में भी जनता द्वारा तालियां, थालियां और शंख आदि बजाकर एकजुटता का प्रदर्शन किया। माना जाता है कि इस तरह के आयोजन से वायुमंडल में मौजूद कीटाणुओं का नाश होता है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।